दोस्तों क्या आपको पता है कि इस स्पीकर में भी प्लस मैनस होता है हाँ दोस्तों इस स्पीकर में भी प्लस मैनस होता है वैसे तो इस स्पीकर को किसी भी तरीके से जोड़ दे तो इस स्पीकर बज़ता है इसके बजने में कोई खास अंतर नहीं पड़ता है लेकिन इसमें भी प्लस माइनस होता है और यदि आप अपने स्पिकर कनेक्शन प्लस माइनस को ध्यान में रखते हुए करेंगे तो यह स्पिकर जादे दिनों तक चलेगा और इसकी आवाज भी बिल्कुल क्लियर होगी यदि आप उल्टा कर जाते हैं तो इस स्पिकर का आवाज थोड़ा दब जाता है और यादि आप जाती दिनों तक उल्टा कनेक्शन करके इस स्पिकर चलते हैं तो इस पिकर की आवाज की क्वाल्टी धीरे धीरे डाउन होती जाएगी और बात में बिल्कुल खराब हो जाएगी इसलिए यह ज़रुदी है कि इस पिकर कनेक्शन आप सीधा कर यानि प्लस वाले में प्लस तार जोड़ें और माइनस वाले में माइनस तार जोड़ें किसी किसी स्पिकर पर लिखा होता है कि प्लस और माइनस कौन सा है जैसे कि छोटा वला स्पिकर आप देख लिजिए यह दगे इधर का प्लस है और इधर का माइनस है वैसे तो सही होता ह ये लेकिन कभी-कभी गलत भी होता है इसलिए जरूरी है कि स्विकर करनेशन करते आले में कहीं भी नहीं लिखा रहता है ऐसे प्लेन रहता है प्लस माइनस का इसमें पता ही नहीं चलता है इसके अलावा यहां पर एक और स्पीकर है यहां भी देखिए प्लस माइनस कहीं भी नहीं लिखा है तो इसमें हमें प्लस माइनस पाचाना बहुत जरूरी है ताकि कि यह जखें एभी का टेखिकर में से यहाँ पर प्लस म Avenus नहीं दिखा है लेकिन यहाँ पर लिखा है इधर का प्लस है और इधर का माइनस है माल लीजे कालने जैसे तरह ख़ड़ कनेक्शन उल्टा करने से बहुत फरक पड़ता है यह देखिए कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों दिखाया था कि इस तरह का ब्लूटूथ वाला मीनी टीजी सांडबक्स कैसे बनाएं तो इसमें दस्तल हुआ था यह कि मैंने एक स्पिका कनेक्शन सही किया था लेकिन इ अवाज बीच में कहीं गूज रहा है यानि आवाज पूरी तरह से क्लियर नहीं हो पाती थी तो मैंने क्या किया फिर से दोनों क्नेक्शन चेक किया तो पता चला कि इस दूसरे वाले इस सिधा कर दिया तब जाके इसकी आवाज बिल्कुल क्लियर हो गई और अभी बहुत ही अच्छे क्वालिटी की आवाज इसमें आती है तो speaker connection उल्टा करने से यही होता है आवाज जो है clear नहीं आएगी यदि हम बात करें पहले तरीके का तो पहले तरीके में हमें इस तरह का 3.7 बोल्ट की कोई एक बैटरी चाहिए जिससे कि हम अपने speaker का connection चेक करेंगे इस बैटरी में यह लाव वाला तार प्लस है और काला वाला माइनस है सबसे पहले मैं छोटे वाले को दिखाता हूँ छोटे वाले में इधर वाला प्लस है इधर का माइनस है यानि जो brown wire है यह प्लस है और black वाला माइनस है तो इसी के हिसाब से हम इसका connection करेंगे speaker का जो उपर का cone है इसको आप ध्यान से देखिएगा जैसे ही मैं इसका connection प्लस में प्लस करूँगा और माइनस माइनस करूँगा तो इसका cone जो है उपर के तरफ आएगा देखिए देख़ें जैसे यह कौन ऊपर आ रहा है तो ये side वाला जो rubber है उत्थ धफ जा रहा है तो देखने में ऐसा लग रहा है कि नीचे जा रहा है लेकिन ये नीचे या रहा है मैं थोलट से ऐसे करके दिखाता हूँ देखिए देखिए जैसे मैं बैटरी कनेक्शन दे रहा हूं तो इसका कागजवाला कौन जो है उपर तरफ आ रहा है देखिए यदि मैं उल्टा कनेक्शन करता हूं तो यह नीचे जाएगा देखिए अब यहां इस्पीकर के प्लस में बैटरी का मैनस वाला तार और इस्पीकर के मैनस वाला तार में बैटरी का प्लस वाला तार को कनेक्शन करेंगे तब देखेगा इसका कौन देखिए अंदर के तरफ जा रहा है जब इस्पीकर में बैटरी कनेक्शन करेंगे तो यदि कौन उपर आता है तो आपका कनेक्शन सही है यानि प्लस में प्लस और माइनस में माइनस है यदि कौन नीचे जाता है तो कनेक्शन उल्टा है इसी प्रकार से अब हम बड़े वाल तो देहाए नीचे जा रहा है तो टेड़ा कर देता हूं तो nosazz carbine यह तरीक्टे आका तो नीचे जा रहा हूं तो इसका कुन जो है नीचे जा रहा है यांनि इसका क्नेक्शन उल्टा है तो अभी हम क्या करेंगे इस तार को उल्टा जो और के देखते हैं या speaker के काले वाले तार को battery के plus वाले में और battery का जो काला वाला तार है speaker के सफेद वाले तार में हम जोड़के देखते हैं देखिए सीधा ही देखने पता चल ज़ा रहा है कि यह उपर आ रहा है यानि इस speaker में जो wire connect किया है वो उल्टा है थोड़ा सा इड़ा करते हैं देखिए देखिए जैसे ही मैं battery connection दे रहा हूं यह speaker पूरी तरह से उपर आ जा रहा है तो दोस्तों यह था पहला तरीका यानि battery के जरिए आप speaker connection चेक कर सकते हैं और यह बिल्कुल सही तरीका है एक और तरीका है माल लेजिए आपके पास इस तरह का कोई बैटरी नहीं है तो भी आप इसका connection पता कर सकते हैं जैसा कि मैंने आप लोगों बताया कि इसका connection उल्टा किया हुआ है यानि इधर चो काला तार है इधर प्लस है और इधर माइनस है क्योंकि इसका connection उल्टा है अभी मैं क्या करूँगा इस काले तार को इधर connect करूँगा और सफेद वाले को इधर तो यह सिधा हो जाएगा इसका यानि प्लस इधर है माइनस इधर है देखिए हमने इस speaker को उल्टा करके ऐसे रख दिया है तो देखिए जोस्तों इन तीनों speaker में एक बात common है देखिए इस बड़े वाले speaker का जो प्लस ओला connection है वो देखिए इधर है यानि हमारे right side में यह देखिए मेरा दाहिना हाथ है और यह है बाया हाथ यानि यह दिया speaker को उल्टा करके देखिए तो जो हमारे दाहिने तरफ होगा वो प्लस होगा और जो बाया तरफ होगा वो माइनस होगा देख सकते हैं यह है प्लस यह है माइनस इसी प्रके से छोटे वाले में देखिए इस मेरे दाहिने तरफ है यह प्लस है और बाया तरफ यह है माइनस इसमें भी देखे हमारे दाहिने हाथ के तरफ प्लस है और इस बाएं हाथ के तरफ माइनस है यानि यदि आप स्पिकर को उल्टा करेंगे तो स्पिकर में जो दो तार होगा दाहिने वाला आपके दाहिने हाथ के तरफ वो प्लस होगा और बाएं हाथ के तरफ वो माइनस होगा तो इससे भी आप पता कर सकते हैं कि इस speaker में कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है लेकिन यह के वाल अंदाजा है आपको कनफर्म करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है यह बैटरी यह दिया आपके पास इस तरह का 3.7 मोंट की कोई बैटरी है या फिर इससे उपर नीचे भी चलेगा कोई बैटरी है तो उससे आप पता कर सकते हैं कि इस speaker connection कौन सा प्लस है और कौन सा माइनस है और यह चोथा speaker है इसे में मैंने चेक किया था प्लस वाला दाहिने तरफ है और माइनस वाला बाहिने तरफ है तो दोस्तों उमीद है आप लोगोंने सीख लिया होगा कि speaker connection कैसे चेक करते हैं यानि speaker में प्लस का तार किदा जोड़ना है और माइनस का तार किदा जोड़ना ह जिससे की हमारे स्पिकर की लाइब बनी रहे और हमारे स्पिकर से अच्छी क्वाल्टी की आवाज आती रहे तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरू बताईएगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान जरो प्रेस कर दें तो मिलते हैं इसी पिलार की एक और जुखार वाली वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यों दस्तों